तो मैं अभी आपको राउटर से online करने के लिए बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करना है, मेन मेनू में जाना है। मेन मेनू में क्लिक करेंगे तो आपको जाना है Network में, ठीक है। Network में जा कर के आपको टी सी पी I P में क्लिक करना है। T C P I P click करने के बाद इंस्टा ऑन क्लाउड आता है, लेफ्ट साइड में देखेंगे, ठीक है, इंस्टा ऑन क्लाउड, ठीक है। आपका इंस्टा ऑन क्लाउड आप देख सकते हैं दोस्तों किस लाइन पे है, बाएं लेफ्ट लेफ्ट साइड में सबसे नीचे सेकंड सेकंड रो में, तो इंस्टा ऑफलाइन दिख रहा है। तो मैं अभी आपको क्या करूँगा, राउटर से इसको राउटर में जा कर के इसको लाइन दूंगा, ठीक है, नेट दूंगा, जैसे ग्रीन सिग्नल आएगा और वहाँ से ऊपर से लाइट इसको ब्लिंक करेगा तो ये ऑफलाइन से online हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पे कंटिन्यू वॉचिंग करते रहें दोस्तों, मैं अभी आपको वह दिखाऊंगा, शो कराऊंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा ये डी वी आर स्टार्ट हो चुका है, हार्ड डिस्क ऐसे लग चुका है कंप्लीट, ठीक है। और हमारा ये online के लिए राउटर रेडी हो चुका है। ये आपको यदि कॉफ़ी का राउटर कहीं होगा आप लगा रहे होंगे तो पहले Network का सिग्नल इस टाइप का दे रहा होगा और पावर भी देगा। और ये हमारा देखिए कॉफ़ी का राउटर है दोस्तों। कहीं भी इंटीरियर एरिया में, रिमोट एरिया में आप जा करके कहीं भी किसी की जगह में जहाँ फोर जी सिम आप तो हर जगह अवेलेबल है, तो हर जगह समझ लीजिए दोस्तों फोर जी सिम लगा करके आप कहीं भी डी वी आर को online देख सकते हैं ऑल ओवर इंडिया में, ठीक है, या वर्ल्ड में कहीं भी देख सकते हैं। दस मैक्सिमम आप टेन Mobile में आप इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों। तो आप देखिए हमारा ये कंप्लीट सेटअप हो चुका है और ये online हो चुका है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि online कैसे हो गया। कि मेन मेनू में जाना है, ठीक है। मेन मेनू के बाद पासवर्ड पैटर्न आता है, पैटर्न हटाने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये अभी जाना है आपको Network में, ठीक है, टी सी पी I P में जाना है और फिर स्टॉक ऑन क्लाउड में जाना है, ठीक है। इसमें ऊपर में रेड आ रहा है, इनेबल का ऑप्शन दे रहा है, ठीक है। आप रेड वाला ऊपर में इनेबल का ऑप्शन क्लिक करेंगे, ठीक है, क्लिक करेंगे तो ये आएगा Insta on connection is different from mobile push function. If you want to stop pushing alarm information to remote client, please turn off mobile push function from setting system set security system service. तो ये अभी ओके करना है, ठीक है। ओके करने के बाद हमारा अप्लाई करना है, ठीक है दोस्तों, ये अप्लाई करना है, ठीक है। हमारा डी वी आर अभी online नहीं हुआ है। फिर जाना है दोस्तों, वहाँ क्लिक करना है और रेड पे, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। फिर अप्लाई करना है दोस्तों, अभी भी नहीं हुआ है। अब मैं क्या करूँगा, बैक जाऊँगा, ठीक है, बैक बैक नीचे है, ठीक है। और क्या करूँगा मैं, डी वी आर को रीस्टार्ट करूँगा, ठीक है, क्योंकि सिग्नल आने में थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो इसलिए ऊपर में देखिएगा दोस्तों शट शट डाउन का ऑप्शन देता है, शट डाउन का, ठीक है, शट डाउन है, रिबूट है, लॉग आउट है। तो समझिए दोस्तों इस टाइप का देख, देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ मैं दिखा रहा हूँ आपको कैसे है log out, reboot, shut down. ठीक है, तो हम लोग को क्या करना है, शट डाउन नहीं करना है। तो शट डाउन कब करते हैं, जब हमारा डीवीआर को यूज नहीं है, ठीक है, रख देना है। तो ठीक है, हम लोग लॉग आउट भी नहीं कर सकते हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हम लोग को रिबूट करना है, क्योंकि हम लोग को online करना है दोस्तों, इसलिए मैं रिबूट करूँगा। अभी रिबूट पे क्लिक होगा बटन दोस्तों, देख सकते हैं। ठीक है, और ये हमारा रिबूट हो रहा है, ये सेविंग डेटा में चला गया है। ये रिबूट होगा अपने आप, ऑटोमेटिक स्टार्ट होगा दोस्तों। इतने सेकेंड नो सिग्नल इनपुट दे रहा है ना, आप देख सकते हैं ये। फिर स्टार्ट होने के बाद ये आपको सिग्नल देने लगेगा। देखिए CP plus intelligent security system लिखा हुआ आ रहा है, इस टाइप का आपके पास आएगा दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, इतना टाइम लगेगा आपको भी। ठीक है, तो आप, आप घबराएं नहीं कि हाँ हमारा सिस्टम डीवीआर ऑफ हो गया है या ठीक है कि स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो उसको टाइमिंग लेता है, क्योंकि अभी रिबूट हुआ है तो थोड़ा टाइम लेता है अपडेट होने में, और वो धीरे धीरे आपको इस नज़दीक आकर के मतलब ये आप देख सकते हैं। ठीक है, कंटिन्यू रहेंगे तो आपको पूरा प्रोसेस दिखेगा दोस्तों कि कैसे हम लोग स्टेप बाय स्टेप डीवीआर को online करते हैं। ये हमारा ब्लैंक हो गया। ठीक है, अब देखिए इसमें बता रहा है initialization in progress please wait, मतलब प्लीज़ वेट करने ही बोल रहा है। ठीक है, हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे, फिर ये इनिशियलाइज हो जाएगा, ये डीवीआर ऑटोमेटिक शो करेगा। ये हो गया है, देखिए डिस्प्ले आ चुका है कम्प्लीटली। ठीक है दोस्तों, डिटेक्ट करके मतलब ये स्टार्ट हो चुका है। तो अभी हम लोग जाएंगे ये फिर से, फिर मेन मेनू में जाएंगे, पैटर्न खोलेंगे मेन मेनू के। ठीक है, पैटर्न खोलने के बाद ठीक है, और फिर से हम लोग जाएंगे Network में। ठीक है, टीसीपी आईपी में, स्टार ऑन क्लाउड में, जैसे ऑफलाइन है। ठीक है, फिर से ऑफ क्लिक करिए। ठीक है, अप्लाई करना है दोस्तों, बैक कीजिए। ठीक है, टीसीपी आईपी जाएं।